हे दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी ज्योग्राफी सीरीज़ में, जहां पर आप आपको indian geography के बहुत सारे तथ्यों से अवगत करा रहे हैं। इसी सीरीज़ में आज हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताएंगे भारत के समुद्र और खाड़ियों के बारे में, BAY AND GULFS के बारे में, जो कि यहाँ पर हमारे मैप पे आपको दिख रहा है बे ऑफ बंगाल, इसी तरह से जो क्या होती है खंबात की खाड़ी, और इसी तरह से हम बहुत सारी इस तरह की खाड़ियों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये BAY AND GULF में क्या अंतर होता है। तो अंतर ज़्यादा कुछ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ ये अंतर होता है कि तीन ओर से जो क्या होता है भूमि से घिरा हुआ जो क्षेत्र होता है, जो समुद्र होता है, तो उसे कहते हैं बे। जैसे कि बे ऑफ बंगाल जो है वह क्या है, एक आ, बे है, ठीक है। उसी तरह से जो क्या होता है संकरी क्या होती हैं, छोटी खाड़ियाँ होती हैं। जैसे कि संकरी छोटी जो खाड़ियाँ होती हैं जो तीन ओर से घिरी हुई होती हैं, उन्हें कहा जाता है GULF, जैसे कि GULF ऑफ खंबात। तो इस तरह से अभी हम समझ गए हैं कि BAY AND GULF में क्या डिफरेंस होता है। तो बे जो होती हैं वे बड़ा क्षेत्र होता है, जबकि GULF जो होता है वह छोटा और सकरा क्षेत्र होता है। तो भारत की प्रमुख खाड़ियों के बारे में आज हम जानने वाले हैं। तो इसके इसी सीरीज़ में देखिए जो कच्छ की खाड़ी है वह कहाँ पर स्थित है, जो हमारा गुजरात का जो कच्छ जिला है तो उसके कहाँ पर है, उसी के पास कच्छ की खाड़ी स्थित है। तो इसके बाद हम देखते हैं इसमें जो क्या किया था, सर क्रिक के दलदली क्षेत्र पर अधिकार को लेकर भारत और पाकिस्तान के मध्य हमेशा इस क्षेत्र में विवाद रहता है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, जो क्या है दलदला क्षेत्र है, तो यहाँ पर पाकिस्तान और भारत की क्या है बाउंड्री भी है। तो सर क्रिक का जो आ, सर क्रिक था कोई जिसने कि भारत और पाकिस्तान के विभाजन में भूमिका निभाई थी, इसने तो यहाँ पर क्या हो गया है, विवादास्पद या क्षेत्र बन गया है। इसके बाद हम देखते हैं आ, इस आगे तो दूसरी है खंबात की खाड़ी। तो खंबात की खाड़ी कहाँ पर है, खंबात की खाड़ी है आपके जो गुजरात है, गुजरात के जो इस तरह इस जगह पर है, यहाँ पर क्या है खंबात की खाड़ी है। यह कहाँ है, यह है नर्मदा और तापी नदियों के मुहाने पर। नर्मदा और तापी नदियाँ हम जानते हैं कि पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली क्या हैं, एक, कुछ दो नदियां हैं, एक मात्र यही नदियां हैं जो कि क्या होती हैं पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं और खंबात की खाड़ी में गिरती हैं। तो इसी सीरीज में आगे देखते हैं मन्नार की खाड़ी। तो मन्नार की खाड़ी कहाँ है, मन्नार की खाड़ी है भारत और श्रीलंका के मध्य, तमिलनाडु के दक्षिण में और राम सेतु के पश्चिम में। यहाँ पर हम मैप में देख सकते हैं।
कि यहाँ पर ये मन्नार की खाड़ी स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर ये देख पा रहे हैं हम। इसके बाद हम देखते हैं पाक की खाड़ी। पाक की खाड़ी है, यह भारत और श्रीलंका के मध्य राम सेतु के पूर्व में स्थित है। यह बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है। तो फिर हम मैप में यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये जो देखिए ये बंगाल की खाड़ी है यहाँ इस तरफ, और यहाँ पर जो ये दिख रहा है आपको ये बंगाल की खाड़ी है, जबकि यहाँ पर ये क्या है, मन्नार की खाड़ी है। तो ये पाक जो जो बे है यह क्या करती है, इन दोनों को जोड़ती है। तो इस तरह से बंगाल की खाड़ी के बारे में हम जानते ही हैं। यह का क्या है, भारत के पूर्वी तट पर स्थित है और यह एक क्या है, बड़ी खाड़ी है, इसलिए इसको बे बोलते हैं, ठीक है। और इसके बाद जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है वह इसी खाड़ी में स्थित है, जिसके बारे में हमने इससे पिछली वीडियोस में चर्चा की थी, द्वीपों वाले वीडियोस में। और इसके बाद जो बंगाल की खाड़ी के पूर्वी छोर पर क्या है, इंडोनेशिया द्वीप समूह स्थित है, जिसे पूर्वी द्वीप समूह भी कहा जाता है। तो यहाँ पर अब हम देखते हैं खाड़ी और बे जो है, BAY and GULF के बाद एक और इम्पॉर्टेंट बिंदु जो कि एग्जाम्स में बार बार पूछा जाता है, तो यह है आपका भारत के मुख्य चैनल्स। पहले तो ये चैनल्स क्या होते हैं, तो ये चैनल्स होते हैं दो द्वीपों के बीच में जो संकरा क्या होता है, समुद्री क्षेत्र होता है, उसे क्या कहते हैं, चैनल्स कहते हैं, ठीक है। जैसे कि आगे हम देखेंगे eight degree channel, nine degree channel, ten degree channel. इसी तरह से जब हम वर्ल्ड में देखते हैं तो उनपचासवीं समांतर रेखा, इक्कीसवीं समांतर रेखा, तो इस तरह से हम बहुत सारे इन इन चैनल्स के बारे में भी चर्चा करेंगे। फिलहाल हम भारत के मुख्य चैनल्स के बारे में बात करते हैं। तो जो ये एट डिग्री चैनल है यह कहाँ पर स्थित है, यह स्थित है आपका <clears throat> क्यों इसके पहले तो ये एट डिग्री चैनल और नाइन डिग्री चैनल क्यों बोलते हैं, क्योंकि यह क्या है, यह एट डिग्री अक्षांश पर स्थित है। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, हमें पता है ये जो है हम यहाँ पर दिखाएंगे आपको, तो ये माना आपकी जो हम हमारा विश्व है इसके बीच से क्या होगी, भूमध्य रेखा गुजरती है। तो भूमध्य रेखा की क्या होती है, जीरो डिग्री अक्षांश यह होती है। तो इसमें एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, इसी तरह से क्या है आपके नाइन्टी डिग्री तक यहाँ पर हैं। तो यहाँ पर कहीं क्या होगा, एट डिग्री होगा। तो एट डिग्री में जो भी क्या होगा, चैनल होगा, यानी कि दो आपके जो द्वीप द्वीप हैं या जो भूखंड हैं उनके बीच का एक समुद्री सकरा क्षेत्र होगा, तो इसीलिए उसको एट डिग्री चैनल कहा जाता है। तो यह एट डिग्री चैनल जो है वह कहाँ है, वह मिनिकाय द्वीप और मालदीव के बीच में स्थित है। हम यहाँ पर मैप पे आपको दिखा दें तो ये एट डिग्री चैनल जो मालदीव है और आपका मिनिकॉय, मिनिकॉय द्वीप और मालदीव के बीच में, ये मालदीव है तो इनके बीच में क्या है, एट डिग्री चैनल है। इसके बाद हम देखते हैं नाइन डिग्री चैनल। तो ये नाइन डिग्री चैनल जो है यह भी क्या है, नाइनवीं अक्षांश रेखा पर स्थित है। अभी हमने बात बताया कि इसी तरह से अक्षांश रेखाएं आगे बढ़ती हैं, one two three four six, तो जहाँ पर नाइन डिग्री होगा, यह नाइन डिग्री जो लाइन है, जो वृत्त है, वह वृत्त किससे गुजर रहा होगा, कहीं कहीं जो दो द्वीप हैं उन दो द्वीपों के बीच से गुजर रहा है। तो वो द्वीप, दो द्वीप कौन से हैं, वह दो द्वीप हैं मिनिकॉय द्वीप और लक्षद्वीप। यहाँ पर हम फिर से मैप में देख पा रहे हैं कि जो ये नाइन डिग्री चैनल है वह कहाँ पर स्थित है, तो ये मिनिकॉय द्वीप है और ये लक्षद्वीप समूह है। ठीक है, इसके बीच से क्या है, ये नाइन डिग्री चैनल गुजर रहा है। इसी तरह से हम टेन डिग्री चैनल की बात करते हैं तो ये टेन डिग्री चैनल कहाँ पर स्थित है, हमने पिछली वीडियोस में भी आपको बताया था। तो ये अंडमान और निकोबार जो द्वीप समूह है इनके बीच में स्थित है, लेकिन यह अंडमान और निकोबार के भी जो क्या है लिटिल अंडमान और जो क्या है कार निकोबार हैं, इन दो द्वीपों के बीच में स्थित है। हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो ये देखिए ये कार निकोबार द्वीप है छोटा सा, और यहाँ पर क्या है ये लिटिल अंडमान है, तो इनके बीच में क्या है टेन डिग्री चैनल स्थित है। जो कोको चैनल है वह चैनल कहाँ पर है, यह है म्यांमार के कोको द्वीप और उत्तरी अंडमान द्वीपों के बीच में स्थित है। तो इस तरह से हम यहाँ पर ये कोको द्वीप को देख पा रहे हैं, तो ये कोको द्वीप यहाँ पर स्थित है, ये कोको चैनल जो है वह यहाँ पर स्थित है। तो इस तरह से हमने चैनल्स के बारे में जाना, हमने कुछ खाड़ियों के बारे में जाना। अब हम आपको एक क्वेश्चन पूछते हैं, इसका जवाब आप अपने कमेंट्स में हम आप दे सकते हैं। यह क्वेश्चन है कि जो हमारा देश है भारत, उसका दक्षिणतम बिंदु जो है वह कौन सा है? हम जानते हैं वह है इंदिरा पॉइंट। तो इंदिरा पॉइंट जो है वह कौन कितने डिग्री पर स्थित है, यानी कि वह बिंदु कौन सा है, इसका आप जवाब देंगे अपने हमारे कमेंट्स में। जैसे कि अभी हम पढ़ रहे थे eight degree, nine degree, ten degree, तो वह कितने डिग्री पर वह क्या है इंदिरा पॉइंट स्थित है, तो इसका जवाब आप कमेंट में देंगे। मैं अपेक्षा करता हूँ, उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।